नमस्कार दोस्तों सबिस्क्राइब कीजिए ARSANI टेक्नो प्रगामर चैनल को साथी बेल आइकन हीट कीजिए हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरुंत पाने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त ARSANI फिर से स्वागत करता हूँ इस वीडियो सीरीज में जिसमें पट रहे हैं ग्राफिक सिंस्री प्रग्रामिंग को अभी तक अपने इससे बैसिक पर काम किया है और कुछ अपने शेप भी डिजाइन किया है जैसा कि अपने यहां पर इस वीडियो में अपन पढ़ने वाले हैं कि हाओ टू ड्रो अलिप्स एल्लिप्टिकल अर्क जो यह काम करेगी और फिर लास्ट में देखने वाले हैं कि जो फिल्ड इलिप्स होता है यह अभी तक जो भी आपने पैटन बनाया है वह रेक्टेंगल बने होगा अपने सरकल बनाया है वो उसके अंदर जो है वो सिर्प outline बनके आती है अंदर भरावा कुछ भी नहीं होता याणि कि फिल्ड नहीं होता है आज अपन बात करने वाले इस वीडियो में कि ellips के साथ साथ में अपन फिल्ड ऐलिप्स को भी लेंगे याणि कि filled ellipse कैसे design करने वाले हैं तो उसका function आपके पास में अलग से होगा इसको वो कैसे काम करता है इसको भी आज पढ़ेंगे अपन तो start करते हैं इस वीडियो में अपन पढ़ रहे हैं how to draw the ellipse इसके लिए एक function काम में लोंगा जिसका नाम होता है ellipse it is used to draw ellipse और elliptical arc यहने कि आपको elliptical arc बनानी है या ellipse बनाना है दोनों के लिए same function काम करेगा जबकि अपने पिछले वीडियो में देखा था आपको इदि circle ड्रो करना है तो अलग function काम करता है circle नाम का और इदि आपको circular arc बनानी है जबकि अपने पिछले वीडियो में देखा था कि आर्क बनाते समय मुझे एंगल भी देना पड़ेगा यानि कि कहां से आर्क सुरू करनी है और कहां तक उस आर्क को लेके जाना है तो यहां पर भी वो परामेंटर तो रहेंगे करने ही रहेंगे दूसरा मेरे पास के रहना वाला है उस इलिप्स को सेंटर पाइंट होने बनानी और चौती बात करनी है और पांच मेरे पास होगा जैसा के देखते हैं सर्कल के अंदर एक रेडियस होती है क्योंकि उसके चारोत रुप होती है वो SAM दूरी पर होती है but इज मैं इलिप्स की बात करूं तो इलिप्स के अंधर मेरे पास जो X-axis की जो radius होती ही वो, अलग होती है, और जो Y-axis की, जोई आपको यहां पर पास्स करना पड़ेगा, जो जो च्रि क्या हो गया है, तो TOTL मिला कि मिरे पास 6 peremỉटर से, जिसमें दे बात करें, ठीक है बढ़ अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर दो आपको रेडियस देने पड़ेगी एक्स रेडिस और यदिस देने पड़ेगी एंगल क्या होता है वो पन समझ रहके हैं फिर इस पेसिफिक्षन देख लेता हैं यहाँ पर एक्सेंड वाई आपकी वह कहाँ पर जाके बनेगी यह दि मैंने एंगल 0 से 360 दे दिया है तो इलिप्स बन जाएगा और 0 से लेके महला 360 देके कुछ और दे दिया आप पने तो वह क्या मन जाएगी आपकी इलिप्टिकल आर्क मिल जाएगी अच्छा एलिप्टिकल आर्क मनाने के लिए जरू नहीं है मैंसा 0 से ही स्टाट करना है आप 90 से 360 जा सकते हो आप 90 से 180 तक भी जा सकते हो जैसी भी आपको इ परमेंटर का एक्स नाम क्यों गया दूसरा परमेंटर आपको Wirnaam गया तीसरा मेरत पास क्यों एंगल है और क्लेएं और पांस मे profits or च्छत्टर वर मेंटर एंगल दफे हो गया है तो अपन इसको ड्रो और ने की यहां पर लिख दता हूं यह 100,100 इसी को मैं सेंटर पॉंट माल लेता हूं कि यह सपोज मेरा सेंटर पॉंट होगा तो मैं जो इलिपस है वो कैसे ड्रो हो गया आएगी यहां पर लिख पा रहा हूं कि यह कितना हो जाएगा और यहां पर देखों तो यह कितना हो जाएगा 360 डिगरी हो जाएगा तो अपन बोल रहे हैं कि जो लाइन ड्रो होनी है वह कुल मिला कि 0 से लेके कहां पर आना आपको 360 तक वापस आजाना मलग कम्प्लीट जो है इलिपस बनके आना है रेडिस की बात कर आएगा वह कुछ इस तरह से बनके आएगा कि आप बात करें यहां पर 0 डिगरी से लेकि कहां तक कम्प्लीट मेरे पास कहां पर आना पड़ेगा 360 डिगरी तक मुझे आना पड़ेगा ठीक है यही मैं यहां पर कुछ कम कर दूँ यानि कि एंगल को चैंज कर दता हूं तो म आपका एक्स की डेडियस है और यह वाई की डेडियस होगी है तो इसका मतलब क्या हुआ है सेम आपको 100,100 अपका सेंटर पॉइंट है और एक्स डेडिस कितनी 50 जैसा कि पिछली स्लाइड में देखा आपने और आपका 25 जो है वह यहां पर एंगल को चैंज कर दिया इसका म मेरा यह जो इलिप्ज है उसमें जो ड्रेड जो आपको लाइन जो और यह आपको ड्रो महां पर एंकटर आपको दिखांगी और यहां पर इंगल हो गया 270 तो यह क्या करेगा 90 से लेकि 270 तक की जो आर्क है के वल उसी को डिस्प्ले करा देगा तो इसका मतलब क्या हुआ है आपको इलिप्स पराना है या इलिप्टिकल आर्क परानी है दोनों के लिए इसके अंदर आपको चेंज करने पड़ेंगे एंगल को कि कौन सी और कहां से और कहां तक की मुझे आर्क को यूज करना है तो नेक्स्ट फंक्शन पर चलते हैं और यह आपको बताएगा कि फिल इलिप्स नाम का जो फंक्शन होता है वह आपको इलिप्स को फिल करके देगा म उसके उसको कर सकते हैं को फिल में देखने वाले हैं कि हाउट टु चेंज दर रेंग रए कि अ two can है ऐसा क्यों है वो फ्र याओ बनाने के लिए मुझे प्र–ख अक् bullish के लिए बंब नाने वाला है देना है और उसके लिए ऊटा लेख ऑस यहां ओना दोड़े लिएतों मिल्ला इसके लिए खुंब तो कि थानने पड़एगी कि किया अको करना है करना है elliptical आर्क बनाने तो क्या करना है और इदी फिल्ड एलिप्स बनाना है तो फिर आपको पॉंच्छा वंक्शन इस करना है और वो कैसे काम करेगा तो यहां पर अपन देख पार है कि टूटल चार परमेटर थे एक्स और य आपके तो यहां पर मेरे पास यहां हो तो यहां पर कर रखा良्य कॿछ ब्लू रखा लेकिन जब आपके सामने जो ब्लेक स्कीन पर डिस्प्ली होके बाइड डिफॉल्ट आएगा वह वाइट कलरों ब्रहों आएगा और आपके बास में क्या हुआ हैगा और इहाद के एक्स सच्रेट्फ से जदा होगी तो आपको ऑूरिजोंटल इलिपस दे देगा तो practical सुरू करते हैं और जैसा कि आप screen पे देख पा रहे हो कि आपने वो sample code बना रखा है जो अपने हर previous program में use करते हा रहे हैं आपको आज की जो function अपने पड़े हैं वो init graph है नि graph के इनि slice होने के बाद आपको use करना है मैं यहां पर use करता हूँ ellipse के लिए तो सबसे पहले बात करूब मैं ellipse और ellipse के इंदे टोटल कितने परामेटर से 6 परामेटर मैं 6 के 6 को पास करता हूँ पहला परामेटर स्पोज 100 है दूसरा में रपास 100 है जो center point को represent करेगा और तीसा परामेटर था में रपास 0 और 4 परामेटर था 360 यानि की starting angle और end angle और फिर अपन बात करते हूँ जो फिप्ट परामेटर था वो थी x की radius और x की radius मैं दे देता हूँ सपोज हां में 50 और जो y की radius थी वो मैं दे देता हूँ या पर 25 इसको बंद कर देता हूँ सेमी कॉल लगा देता हूँ और फिर मैं इसको क्या कर दो compile और run कर देता हूँ तो compile करता हूँ मैं यहाँ पर zero error के साथ compile हो गया है अब मैं इसको run कर दू तो run करने के लिए मैं control f time प्रेश करूँगा तो मेरे इसके नीचे यह यादि कि ऊपर बने हो तो या इनलिफ्स मैं इसके नीचे बना लेता हूँ तो मैं सबोज यहां पर देता हूं टूंडेट ठीक है तुंडेट मैं या पर जो प्वाइं रिए पर रेंगल बदल दूं एंगल सबूज मैंने रग और 90 से मैंने बात कर लिए यहां पर 360 की टीक है तो मैं यहां पर इस को लो 360 कॉमा और साइज वही रख दता हूं सपोर्च है जो एक्स एक्सिस की रेडिस से वो 25 और जो वाइड डिस की है वो कितनी वो 25 इसको बंद करता हूं फिर आप चला देता हूं मैं इसको तो मैं डिरेक्टल कर दता हूं और श्टोर कर दता हूं तो मेरे पास जो आउट पूर्ट आया वो कि इस तरह से है मलोग जो आपको कम्प्लेट इलिप्स बनने की बजाए क् इनि एक पॉर्टिंट इणि अपने यहां पर दो तक है और यहां पर वाले में लिग दता हो मैं यहां पर क्या बोलो किया दिया है और अब मैं बात करते हैं यहां पर नीचे कि जो फिल्ड इलिप्स है वो कैसे ड्रो करेंगे और इसके लिए कौई सा फंक्षिन काम में लिया था आपने अबने लिए संदो तीनों में देखना चाहरे हैं इसके बाद बात करूँ में यह दि मुझे फिल्ड बनाना और यह इसमें फिली बनेगा इसमें आर्क बनने सकती है मला आपको एंगल तो देने यह नहीं है फिल एलिप्स के अंदर चार परामेटर ही थे चार कौन से दे एक् की वर्टीकल इलिप्स प्रिंट होके आएगा यह में बोल देतों पच्छास यह बंद कर दिया समी को लगा दिया अपने तो यह कुछ फिल्ल होके आएगा मेरे पास में और बाइडिफोल किसमें आना वाला है मैंने बता रखा आपको किसमें आएगा वाइट कलर में देख की कलर से और वो बाइडिफोल को향 सार आपको इसमें गाइवारां इसनलों वाइट कलर में दिस प्ले होके आएगा इस वीडियो में आपन इतना है पड़ेंगे ठांग्स पर वाचिङ वीडियो नेक्स्ट विडियो में बात करेंगे अपन कलर चैंज करने की जैनी कि आपक कोई दी वडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए और साथ में शेयर भी कीजिए